वेरी गूड इवनिंग तू अल आफ यू मैं फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल हिंदी टेकनिक्स में दोस्तो थमनेल से आपको पता चल रहा होगा आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं जी हां दोस्तो आज हम आपको बताएंगे वजीब सा लगा होगा आपको क्योंकि आपने पहले नहीं सुना होगा दोस्तो वयोश्री योजना ये कई सालों से लाउंच हुई है लेकिन यहां पर किसी को जानकरी ना होनी की वज़ा से इसको किसी को सीधा फायदा नहीं मिल पा रहा है दोस्तो वयोश्री योजना के ब से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये रेड सर्कल में जो बेल आइकन का बटन आपको दिख रहा है इसको प्रेस करना ना बू उपन करना है दोस्तों बहुत अच्छी वेबसाइट है इस पर जो भी आपको योजना मिलेगी वो बिल्कुल सही मिलेगी दोस्तों जितने भी गवर्मेंट की स्कीम्स होती है सारी इस वेबसाइट पर अपलोड होती है सरकारियोजना.com ठीक है दोस्तों तो इस पर देखि यानि 60 साल से उपर के जितने भी एज के हैं जिनकी एज 60 साल से उपर है उन लोगों के लिए है और वो विकलांग है चाहे वो आख से हो चाहे वो उनके दात नहीं हो चाहे वो विकलांग हो चाहे वो उन पर पैर खराब हो उनका या हाथ खराब हो कुछ भी चीज हो उन लोग वो लगने वाले हैं और कई जगा पर ओल्लेडी लग चुके हैं इन कैप में दोस्तों क्या होता है जो उपकरण होते हैं जो वरिष्ट नागरिकों के लिए जो विकलांग होते हैं उनके जो उपकरण होते हैं वो वितरित किये जाते हैं बिलकुल निशुल्क तो दोस्तों इ जी ने 2017 में इसे लॉंच किया था इस सरकारी योजना के तहट केंदर सरकार यानी सेंटरल गवर्मेंट बीपिल परिवारों से सम्मंद रखने वाले वरिष्ट नागरिकों को जीवन को आसान बनाने के लिए मुफ्त सहीयोगी उपकरोन की पेशकश करेगी दोस्तो राश्ट योजना के तहट केंदर सरकार मुफ्त सहायक उपकरण जैसे कान की मशीन वीलचेयर ट्राइसाइकल ये सारी चीजें होती हैं जो विकलांगों के लिए बहुत ही लापकारी होती हैं ये सारी चीजें प्रधान की जाएंगी राश्ट्रिय वहिश्री योजना का उद्देश से लोगों को जीवन सहायता उपकरण प्रधान करना है जिससे कि वो समानने जीवन व्यतीत कर सकें वर्धावस्ता विकलांग जैसे कम द्रिष्टी कम सुनना दातों की हानी और गतिरोध विकलांग का मतलब चलने फिरने में जो विकलांगता होती है वो उन वरिष्ट वर्धियों को मुफ्त सहायक उपकरणों को वितरन करने का लक्षे रखा है उपकरणों के वितरन के लिए सरकार पूरे वर्ष्ट के लिए पृतियक राज्जे के दो जिलों में शिवर का आयोजन करेगी जी हां दोस्तो अगर हम बात करते हैं अपने राज्जे यूपी की यूपी में अगर आपको पता करना है किन सिटी में आपके किन शहरों में लगने वाले हैं केम तो दोस्तो आपको बता दूँ एक तो वरांसी यानि बनारस में लगने वाला है दूसरा आपका लखनों में लगने वाला है दो आपके शिवर लगेंगे उत्तर प्रदेश में भी तो इसकी जो डेटेल्स है वो आपको अपनी कलेक्टरी से समाज कल्यान विभाग से या फिर कमिशनरी ओफिस से आपको मिल जाते हैं क्योंकि कमिशनर जी भी यहां जो है कमेटी के मेंबर होते हैं तो दोस्तों आप अगर चाहें तो डियम ओफिस कलेक्टरी से इसके बार दूस्तो रैश्ट्रिये व्यश्री योजना उप्करण की सूची है कान की मचिन वीज़चेर वॉकर वैसा की तिपाई चष्मा डैंचर और अन्ने कई उपकरण हैं राष्ट्रिये वई योजना योगयता मांदन तो बात करते हैं यानि कौन लोग इसके लिए applicable होंगे बुजर्ग व्यक्ति जो निम्न लिखित मान दडनों को पूरा करते हैं इस यूजिना का लाब के हगदार हैं लाबारती की उमर कम से कम 60 वर्ष की होनी चाहिए एक सक्षम प्राधिकारी द्वारा व्यक्ति की गरीबी रेखा से नीचे रहने के रूम में प्रमारत किया जाना चाहिए इसके अलावा तीसरा डोकुमेंट दोस्तों लगता है इसमें वो है विकलंग प्रमार पत्र पहला हो गया आपकी 60 साल से उपर उमर होनी चाहिए और दूसरा हो गया आपका गरीवी रेखा से नीचे का कोई डोकुमेंट चाहिए वो BPL राशन नहीं दिया हुआ है इसके लावा बात करते हैं एपलाई करने की तो दोस्तों इसको एपलाई करने के लिए कोई भी ऑनलाइन परिक्रिया नहीं दी हुई है इसको अगर आप एपलाई करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा आप अपने सारे डोकुमेंट लेकर अपने वहां आपको आपके जो उपकरण हैं वो आपको प्रोवाइट कराए जाएंगे तो दोस्तो आप अपनी कलेक्टरी में जाकर इसके बारे में पता करें कि राश्ट्य वयुश्री योजना कौन देख रहा है और किसके पास डॉकुमेंट्स जमा करने हैं इसके अलावा इसकी ऑनलाइन कोई प्रक्रिया नहीं है अगर हमारे यूपी में कोई ऑनलाइन प्रक्रिया आती है तो मैं उस पर एक वीडियो जरूर बनाऊँगा दोस्तो इसी लिए मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा और बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा जिससे मैं कोई भी नए वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तो मैं जरूर वीडियो बनाऊँगा अगर ऑनलाइन एप्लिकेशन का कोई इसमें उप्शन आता है तो दोस्तो राजटिय वैश्री योजना जहां तक मुझे लगता है आपको सब कुस समझ में आ गया होगा दोस्तो ये दौनों के लिए है चाहे वो ग्रामिड शेतर हो चाहे वो शेहरी शेतर हो इसके अलावा फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो मेरे कमेंट सेक्शन में आके मुझे से पूछ सकते हैं मैं आपका रिप्लाइ करूंगा ओके फ्रेंड्स हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए